इस युवती ने अपने बाई निचले जबडे पर बढ़ती सूजन के साथ आये. इमेजिंग अध्ययन और बायोप्सी प्राप्त की गई, जिसमें एक बड़े डेंटिगे रॉस सिस्ट का पता, रोगी को उपचार की योजना के बारे में बताया गया और उसने सरजरी के लिए हामी दी. दोश के पुनर निर्मान के लिए रिब ग्राफ्ट के साथ सरजरी शुरू हुई. डेंटिगे रॉस सिस्ट को घाब के उपर वाले दान्तों के निशकर्शन के साथ हटा दिया गया था. परिनामी बोनी दोश को टाइटिनियम पुनरनिर्मान प्लेट और ग्राफ्ट के सा कंजा का उप्योग करके फिर से बनाया गया था। आसपास के वायो कोशिया हड़ी के लिए हड़ी के ग्राफ्ट के समेकन की अनुमती देने के लिए सरजरी के बाद 6 महीने की अनुमती दी जाएगी। उस समय डेंटल इंप्लांट्स लगाए जाएंगे और उसके बाद साथ इंप्लांट्स के ओसियो इंटिग्रेशन की अनुमती देने के लिए 6 महीने और लगाए जाएंगे। रोगी के पुनरवास को पूरा करने के लिए सिरिमिक क्राउन को दंत प्रत्यारूपन के उपर रखा जाएगा।